दोस्तों लड़किया भी अक्सर सोचती रहती है कि क्या वो मेरे प्यार में हैं? कैसे मैं जानू कि वो लड़का मुझे प्यार करता है? तो आज मैं लड़कियों को दस ऐसे संकेत बताऊंगा जिससे वो जान पाएगी कि सामने वाला लड़का उन्हें प्यार करता है कि नहीं? उसमें सबसे पहला है इशारू को जरा समझे क्या आपको लगता है कि वो आपको पसंद करते हैं? आपके आगे पिछे गुमते हैं? आपसे बात करने का भाना दोंते हैं? तो सिर्फ इसी से काम नहीं चलने वाला बलकि आपको कुछ और चीजे जाननी होगी जो कि यह साबि करें कि वो आपसे प्यार करते हैं? यदि आप वाकई जानना चाहती है कि वो आपको पसंद करते हैं या नहीं तो आप इन लक्षाणों पर ध्यान दें अगला है यानि कि दूसरा है आपके लिए प्लान बनाना अगर वो आपसे मिलने है आपकी मदद करने के लिए अपने पहले से बने प्लान में बदलाव करता है तो इसे साबित होता है कि आप इसके लिए सबसे इंपोर्टन्ट है और वो आपकी चीनता करता है जिसकी वज़ा से आपके आसपस रहना चाता है अगला याने की तीसरा है अहमियत जताना अगर वो आपसे प्यार करता है तो वो अपने जीवन में आपकी महत्ता को जरूद जतलाएगा या बात वो मैसेज, फॉन या इमेल के थूरू कर सकता है या खुद से भी बता सकता है हर रोज आपसे मिलना या आपको फॉन करने का समय निकलना आपके महत्त वको जताता है अगला याने की चोथा है सामाजिक जीवन का हिस्सा बनाना कोई भी लड़का जब तक किसी लड़की के लिए गंबेर रूप से नहीं सुचता तब तक वो उसे अपनी सामाजिक जीवन का हिस्सा नहीं बनाना चाता तो अगर वो आपको एक से ज्यादा बार अपने परिवार या दोस्तों से मिलवाने में बिलकुल नहीं सर्माधा तो यह बहुत बड़ा संकेत है कि वो आपसे प्यार करता है अगला याने की पाँचवा है सपनों के बारे में बात करना लड़के अपने सपनों और उमीदों के बारे में उसी लड़की से चल्चा करते हैं जिने वे पसंद करते हैं तो अगर आपका साथी आपसे यही बाते कर रहा है कि भविश्य में वो क्या चाहता है उसके सपने क्या है उसकी बावना है क्या है तो वो आपको प्यार कर सकता है यह बात जाहिर करती है कि वे आपके प्यार में हैं और आपको जीवन साथी बनाना चाहता है अगला यानि की छठा है राय को सम्मान देना जब कोई लड़का किसी भी मुद्धे पर आपकी राय का सम्मान करते हुए उसे माने तो समझे कि उसके दिल में आपके लिए बहुत सारा प्यार है आपकी राय का संबान करके वो यह जताना जाता है कि आप उसे आगे भी इसी तरह अपनी राय देते रहें अगला यानि की साथवा है खुशी का ख्याल करना क्या वो अपनी पसंद का दियान ना रखते हुए आपकी पसंद को मान देता है और इसमें उन्हें खुशी मिलती है तो यह साफ है कि वो आपसे बे इंतिहाब प्यार करते है जैसे लड़कियों को सौपिंग करना बहुत ही पसंद है लेकिन लड़कों के लिए यह थोड़ा बोरिंग हो जाता है ऐसे में अगर वो खुशी-खुशी आपके साथ सौपिंग पे आए तो यह इसारा पक्का है कि वो आपके प्यार में है अगला यानिकी आठवा है सारी रिक संकेतों को संदी बोडी लेंग्विज पर ध्यान दे उनकी बोडी लेंग्विज को गौश से पढ़े अगर आपको देखकर उनकी आखों में एक अलग चमक आ जाती है वो हमेशा आपका साथ पाने के कोशिस में लगे रहते है तो आप समझ ले कि मामला ज़रा पॉजिटिव है अगला यानिकी नौवा है सब कुछ जानना चाहेंगे यदि आपको लेकर वे वाकई सिरियस है तो आपके बारे में सब कुछ वे जानना चाहेंगी आपके साथ समय बीताना चाहेंगी वो आपसे आपके बारे में आपकी परसनल लाइफ आपकी फैमिली पसंद नापसं नर्स माना जाता है लेकिन कभी आपकी तबीयत खराब होने खास ख्याल रखते हैं तो वह एक संकेत है बीमारी में राजबर जगना आपको एक मिनट के लिए अकेला नहीं छोड़ना जब बताता है कि वह दिल ही दिल में आपको बहुत चाहने लगे हैं यह सब इंसान किसी ख हाथ अपने हाथों में लेने की कोशिस करें यकीन मानि अगर प्यार होगा तो आपको सिर्फ हाथों की छुवन से ही अंदाजा हो जाएगा और हां ऐसा करते हुए अगर उनका हाथ हलका सा भी कापे तो समझ जाई वह आपके प्यार में पूरी तरह डूब गया है तो जीव अच्छा लगाओ तो लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ सेहर कीजिए थैंक्यू दोस्तों नो बैटर लिव बैटर